मध्य प्रदेश में आज गुरुवार 20 जनवरी से मास्क ही है जिन्दगी अभ्यान चलाया जाने वाला है आवास मंत्री भूपेंद्र सिंग ने कोरोना से बचने के लिए नागरीकों को मास्क लगाने के प्रती जागरुक करने के मकसद से सभी नगरी निकायों में 20 जनवरी से मास्क ही है जिन्दगी अभ्यान चलाने के निर्देश दिये हैं ये अभ्यान 20 दिन चलेगा सिंग ने कहा कि प्रधान मंत्री मोधी ने कोरोना से बचाव के लिए पूरे देश में निशुलक वैक्सिन उफलब्ध करवाई है मुख्य मंत्री शिवराद सिंग चोहान ने वैक्सिनेशन के साथ साथ कोरोना से बचाव के लिए चाक चौबंध व्यवस्त हैं सुनिश्चित की है इसी का परिणाम है कि वैक्सिनेशन में मध्यप्रदेश अग्रणी राज्यों में है सिंग ने बताया कि अभियान का उदेश नगरी शेत्रों में मास्क के प्रयोग को बढ़ावा देना है मास्क को जन सहयोग से सुलब तरीके से उपलब्ध कराना और मास्क बैंक स्थापित करना मास्क को ठीक धंग से पहनने और उसके सुरक्षित निफ्टान की जानकारी देना अभियान में अर्शास की संगठनों, संस्थाओं और युवाओं का सहयोग लिया जाएगा व्यक्तिकत जन संपर्क के साथ जागरुकता की विभिन गतिविध्या भी की जाएगी मास्क लगाने वालों को प्रोचसाहन और नहीं लगाने वाले लोगों को समझाईश दी जाएगी रोकोटो को अभियान चलेगा विभिन प्रचार माध्यमों से मास्क लगाने के फायदे बताये जाएगे मास्क नहीं लगाने पर समझाईश भी दी जाएगी और इसके बाद चालाने कारवाई भी की जाएगी